banknifty खुला वहीं जहां आपको बताया था छियालीस हजार सौ पे, जहां कॉल राइटर्स बैठे थे। तो इसलिए मैं बोलता हूं वीडियो को पूरा देखा करो, ध्यान से समझा करो। लेवल्स कॉल राइटिंग कहाँ है, जो मैंने राइटिंग के लेवल्स बताए हैं, तो वहीं पे खुला, वहां से गिरा, फिर उसके बाद एक रिकवरी देखी आपने, बुलिश चैनल में अब भी ट्रेड कर रहा है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कल के लेवल्स फ्राइडे के, क्या ये तेजी बाजार में जारी रहेगी या सिर्फ एक ये ट्रैप है। समझने की बात यह है, बाजार अभी भी बुलिश ट्रेंड में चल रहा है। 75 मिनट्स के चार्ट पे अगर आप जाके देखो या 15 मिनट के चार्ट पे देखो, ओवरऑल अभी बुलिश है। एनालिसिस करने से पहले जो लोग चैनल पे नहीं हुए, चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, प्रेस दी बेल आइकन, ताकि सभी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको तुरंत पहुंच सके। मेरा नाम है आयुष अग्रवाल, आप देख रहे हैं स्मार्ट TRADING ACADEMY। जल्दी से अब देख लेते हैं banknifty का 75 मिनट्स का चार्ट। 75 मिनट्स के चार्ट पे आप देख रहे हो लगातार हायर राइज फॉर्मेशन, बाजार अप ट्रेंड में, ऊपर की तरफ एक रेसिस्टेंस हर्डल है छियालीस आठ सौ का, ठीक है। हालांकि बाजार छियालीस हजार रुपए के ऊपर अब टिक चुका, नेक्स्ट रेसिस्टेंस छियालीस आठ सौ का बनता है। फिर एक ये गैप फिलिंग वाली चीज आनी स्टार्ट हो जाएगी जब छियालीस हजार, छियालीस हजार का हो या सैंतालीस हजार के ऊपर जब निकलेगा, ठीक है। अभी फिलहाल के लिए तो आप देखो जो चीज ऊपर गई है वो एक रिट्रेसमेंट तो लेगी, और कल को वैसे भी हफ्ते का आखिरी दिन है तो थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट बाजार में नीचे की तरफ आ सकता है, ऐसा हम सोच के चल रहे हैं पहले, क्योंकि दोनों तरफ का सोचना पड़ता है। कल मैंने आपको यही वाला लेवल बताया था छियालीस सौ का, बट कॉल राइटर्स ऊपर की तरफ 200 पॉइंट ऊपर उछलते हुए दिखाई दिए। कॉल राइटर्स ने अपनी पोजीशन बनाई, ज्यादा से ज्यादा वो उन्होंने बनाई छियालीस तीन सौ पे, अच्छा खासा ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप होता हुआ देखा गया। तो छियालीस तीन सौ कल के लिए अहम लेवल, तो मैं तो कहूंगा छियालीस तीन सौ, छियालीस तीन सौ पचास एक अहम लेवल बाजार के लिए, ठीक है। ये कल के लिए हो सकता हो सकता है बाजार गैप अप ओपनिंग दे दे छियालीस तीन सौ, छियालीस तीन सौ पचास रुपए के आसपास, और उस जगह क्या प्राइस सेक्शन बनाता है ये आपको देखना इंपॉर्टेंट है। रेड कैंडल बन रही है या बाजार दोबारा तोड़ के अगर ये नीचे आ रहा है ना, और ये प्रीवियस डे क्लोज भी तोड़ रहा है, तो चांसेस है फिर बाजार नीचे उतरना स्टार्ट हो जाएगा। तो वहां पे पुट साइड एंट्री आप प्लान करके चल सकते हैं। वीडियो केवल एजुकेशनल पर्पज से, कोई भी मेरी बाय सेल की रिकमेंडेशन यहाँ पर नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कहाँ तक आएगा बाजार में, एक सपोर्ट ये है, ये हैमर बना हुआ है, ये ब्रेकआउट हुआ, एक तो बाजार में छियालीस हजार साठ रुपए का सपोर्ट ये बन जाएगा नेक्स्ट सपोर्ट, बाजार को अगर नीचे आना है। छियालीस हजार साठ भी तोड़ता है तो फिर बाजार में पैंतालीस नौ सौ का एक अच्छा सपोर्ट है, पैंतालीस नौ सौ, पैंतालीस आठ सौ पचास रुपए का, पैंतालीस नौ सौ, पैंतालीस आठ सौ पचास के आसपास का सपोर्ट बन रहा है, जहां पे पुट राइटर्स बैठे हैं, तो एक सपोर्ट की तरह वर्क करेगा। तो बाजार गैप अप अगर चांसेस हैं तो थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग दिखा भी सकता है, और दिखाने के बाद फिर बाजार चाहे ऊपर जाए नीचे जाए वो मैटर नहीं है, आपको तो पोजीशन अपनी मॉर्निंग टाइम में बनाओगे मोमेंटम उसमें अच्छा होता है तो उसमें पैसा बनाने के चांसेस ज्यादा होते हैं दस ग्यारह बजे तक। बाजार अगर gap down ओपनिंग हो रही है, gap down ओपनिंग हो रही है, ये लेवल भी तोड़ा है छियालीस हजार साठ रुपए का, तो चांसेस है थोड़े बहुत नीचे उतर सकता है पैंतालीस आठ सौ की तरफ, पैंतालीस नौ सौ, पैंतालीस आठ सौ की तरफ उतरता हुआ दिखाई दे सकता है। हालांकि उम्मीदें कम है कि बहुत बड़ा gap down ओपन होगा, बट फिर भी अगर इस रेट के आसपास अगर हो जाता है इतना बड़ा gap down, तो यहाँ ये एक अच्छा डिमांड जोन है बाजार का, जहाँ पे पुट राइडर बैठे हैं, यहाँ से दोबारा डिमांड आपको देखने को मिल सकती है ऊपर की तरफ। हर्डल फिर बाजार का रेसिस्टेंस यही रहेगा, कौन सा, जहाँ पे इस बाजार ने क्लोजिंग दी और छियालीस तीन सौ, छियालीस तीन सौ पचास। खतरा कहाँ है बाजार में? खतरा है बाजार में ये लेवल अगर ब्रेक करके बाजार उतरता है, कौन सा लेवल, एक सपोर्ट तो बाजार का ये बन रहा है लगभग मोटा मोटा मान के चले तो पैंतालीस आठ सौ रुपए का एक अच्छा सपोर्ट है। ये ब्रेक करता है तो फिर बाजार उतर के नीचे आ जाएगा पैंतालीस पाँच सौ की रेंज में, ठीक है। तो पैंतालीस आठ सौ के नीचे खतरा है जब भी उतरता है एक दो दिन में, ठीक है। अभी फिलहाल बुलिश ट्रेड में, बुलिश रेंज में, अप ट्रेंड में बाजार क्लियर कट पंद्रह मिनट सेवेंटी फाइव मिनट चार्ट पे ऑलरेडी अप ट्रेंड थोड़ा सा कंटिन्यू रह सकता है बाजार छियालीस तीन सौ, छियालीस तीन सौ पचास तक, और उसके बाद थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग दिखा सकता है। बाजार में तेजी कहाँ है? बाजार में अगर छियालीस तीन सौ पचास रुपए के ऊपर बुलिश प्राइस एक्शन मिल जाता है तो एक फ्रेश ट्रेड की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है आपको, बट प्राइस एक्शन आपको वहां पे समझना पड़ेगा क्या प्राइस एक्शन बन रहा है। तो एक ऊपर की तरफ फिर आपको निकलता हुआ दिखाई देगा तीन सौ से आठ सौ, तीन सौ से पाँच सौ पॉइंट की फिर आराम से रैली दिखाएगा, छियालीस छह सौ, छियालीस आठ सौ की तरफ फिर बढ़ता हुआ नजर आए। टिकना चाहिए छियालीस तीन सौ पचास रुपए के ऊपर अगर इससे ऊपर जाना है, अदरवाइज बाजार में प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। वीडियो पसंद आ रही है इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए और शेयर करना ना भूलें। अब बात कर लेते हैं निफ्टी की। निफ्टी में भी अगर आप ध्यान से देखो बहुत ही अच्छी तरह रेस्पेक्ट किए लेवल जो मैंने आपको कल बताए थे। बाजार gap up opening दिया, रेड कैंडल बना के तोड़ा, लो काट के नीचे उतरा, यहीं पे आप एक पोजीशन प्लान की जा सकती थी, आराम से सपोर्ट लिया, इस जगह का सपोर्ट लिया, डबल बॉटम कहीं ना कहीं बाजार ने बना दिया और इसी रेंज में फिर चाहे घूमता रहा, तो यहाँ से यहाँ तक की एक रैली में आप प्रॉफिट बना सकते थे, ठीक है। उसके बाद भले ही बाजार साइडवेज हो गया, ठीक है, कहीं ना कहीं तो अपॉर्चुनिटी मिलनी मुश्किल होती है। अब कल के लिए देख लेते हैं बाजार में कहाँ राइटर्स बैठे हैं, कहाँ क्या लेवल्स हैं। जो अहम लेवल मैंने फाइंड आउट किए हैं वो है बाजार में इक्कीस नौ सौ पचास कॉल राइटिंग, जो बाजार का आज का हाई भी है, ठीक है, जो बाजार का आज का हाई भी है, डिपेंड करता है हाई के आसपास बन रही है नहीं बन रही है, आज बनती हुई दिखाई दी इक्कीस नौ सौ पचास और बाईस हजार रुपये का एक साइकोलॉजिकल लेवल मैं और मान के चल रहा हूँ, तो इस रेंज में एक रेसिस्टेंस है कल के लिए। बाजार ने क्लोजिंग दी नौ सौ सत्ताईस रुपये के आसपास, तो कहीं ना कहीं एक बार को अगर gap up opening बाजार दे रहा है तो आराम से ये लेवल अचीव करने जा सकता है, ये बात ध्यान में रखनी।
अदरवाइज क्या करना है बाजार में, देखो बाजार एक ये जो साइडवेज रेंज में आया, इस रेंज को इसने निकाला फिर इसमें आ गया, तो कुछ ज़्यादा क्लैरिटी इस चार्ट पे दिखाई नहीं दे रही निफ्टी के चार्ट पे। जब दिखाई नहीं दे तो ज़्यादा ज़बरदस्ती बाजार से नहीं करनी है। या फिर बाजार में एक ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी आपको ऐसे मिल सकती है, या फिर ये ये ट्रेंड लाइन इस तरीके से ब्रेक हो तो एक ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिल सकती है, बाजार इक्कीस नौ सौ के नीचे उतरे, ठीक है। तो एक सपोर्ट कहाँ है, इक्कीस आठ सौ पचास रुपए के आसपास का है। इस जगह आपको बेरिश प्राइस एक्शन मिलता है, तभी आप एक ट्रेड प्लान कर सकते हैं। साथ में आप पीसीआर डेटा हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाके फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। इक्कीस आठ सौ पचास, इक्कीस आठ सौ का सपोर्ट है। वीकनेस, बड़ी वीकनेस कहाँ है बाजार में, इक्कीस आठ सौ ये लेवल भी तोड़ता है, ये जो सपोर्ट है बाजार के, ठीक है, ठीक है, ये लेवल तोड़ता है, इक्कीस आठ सौ के नीचे चलता है तो बाजार में एक सेल ऑफ फिर देखने को मिल सकता है। बाजार इक्कीस सात सौ और इक्कीस छह सौ पचास रुपए की तरफ बढ़ सकता है। बट अभी फिलहाल के लिए थोड़ा सा बाजार में कॉशियस रहिए, क्योंकि कुछ चार्ट क्लियर नहीं बता रहा निफ्टी का उतना, bank nifty का क्लियर है, ठीक है। बड़ी तेजी कहाँ है, बाईस हजार रुपए के ऊपर बाजार टिकता है तो एक बड़ी तेजी आ सकती है। नेक्स्ट रेसिस्टेंस बाईस हजार तिहत्तर पिचहत्तर रुपए के आसपास का बाजार में निकल के आता है। तो बाजार में कहीं ना कहीं ये साइडवेज जो रेंज बना दी ना इसने, उसके बाद ब्रेकआउट हुआ, फिर दोबारा इसी रेंज में आ गया, अब दोबारा यहाँ है। तो दोबारा मुझे तो लगता है पर्सनल लेवल पे अगर इक्कीस नौ सौ सत्ताईस यहाँ से इसके नीचे उतरता है दोबारा, तो यहाँ पे एक पुट साइड एंट्री बन सकती है, छोटा सा स्टॉप लॉस लेके। कोई भी रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं है, केवल एजुकेशनल पर्पस है, क्योंकि ये हाई था बाजार का, दोबारा इसने क्या करा, फेक आउट बनाया, ऊपर गया लेवल, दोबारा इस रेंज में आ गया, दोबारा रेसिस्टेंस ले रहा है, गिर रहा है, दोबारा अब इस जगह क्या चाल बनाता है वो कल को देखना पड़ेगा इसके आसपास, ठीक है। तो कोशिश करो बाजार खुल कहाँ रहा है, यहाँ खुल रहा है, रेड कैंडल बना रहा है, तो एक प्राइस एक्शन आपको मिल जाएगा, ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ बाजार जा रहा है क्या। फिर भी कोई डाउट है, क्वेश्चन है, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching this video.
It's not a game, it's a rich thing.